नमस्कार दोस्तों ये एक 108 का LED लाइट खराब हो चुका है तो इसको के से ठीक करना है आज की इस वीडियो में हम जानने वाल हैं सबसे पहले इसमें जो प्रोब्लेम है वो मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ देखे ये इसका दोनो वैर है यहाँ पर हमें 220 वोल्ल एसी सप्लाई देना पड़ेगा उसके बाद ये जलेगा तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर सिरीज लाइन का दोनो वैर को ले रहा हूँ तो इस प्रकार का प्रोलेम यहां पर हमारा दिखाई दे रहा है, तो सबसे पहले हमें इसको खोलना पड़ेगा, तो खोलने के लिए मैंने यह लाइट को यहां पर उल्टा करके रख देता हूं, और यहां पर लाइट की चारो तरफ हमारा स्क्रू लगा हुआ है, तो सबसे इस प्रकार से निकल जाएगा, आप लोग देख सकते हो, और यह वाला भाग मैंने जो पकड़ के रखा हूं, यहीं पर हमारा सारा काम है, इसी में हमारा सारा कंपोनेंट लगा हुआ है, यह दोनों हमारा LED ड्राइवर है, और यह जो लाइट दिखाई दे रहा है, यह हमार करते हैं, देखें यह दोनों ड्राइवर हमारा बिल्कुल ही समान है, दोनों LED ड्राइवर में कोई भी अंतर नहीं है, और जैसे सारे LED ड्राइवर में दो सेक्षन होता है, एक इन्पुट और एक आउटपुट, वेसे ही यहां पर भी दो सेक्षन है, एक इन्पुट और ए AC supply आता है और LED driver को चलाने के लिए 85 से 265 volt AC supply चाहिए इसके उपर लिखा हुआ है और output में ये AC supply को DC supply में बदलता है जो कि हमारा MC PCV को जलाने के लिए चाहिए और output में भी दोनों वैर है और ये दोनों वैर का color अलग अलग है red वाला वैर हमारा plus है और black वाला वैर हमारा minus है और ये जो DC supply आउटबूट में मिलता है वो हमारा 30 से 40 volt होता है इसके उपर लिखा हुआ है तो इसी प्रकार से ये driver हमारा काम करता है इसके उपर detail में लिखा हुआ है आप चाहो तो पढ़ सकते हो देखे दोस्तों अभी मैंने LED LED का दोनों एर की साथ में और दो एर को जोड देता हूँ और ये जो दोनों एर को जोड रहा हूँ इनको मैंने घर का बोर्ड में लगा देता हूँ जहां पर 220 volt AC सप्लाई आ रहा है और अभी मैंने मल्टी मेटर को ले रहा हूँ और इसको 200 volt DC में सिलेट करके रखता हम यहां पर ये जो दोनों LED ड्रैवर है इनका जो आउटपूट में DC voltage होता है उसको चेक करेंगे सबसे पहले मल्टी मीटर को अच्छे से रख देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई देगा तो देखे यहां पर उपर में जो LED ड्रैवर का दो एर लगा हुआ है य इसका देख लेते हैं यह भी 41 voltage दिखा रहा है तो यह ड्रैवर भी हमारा सही है इसका मतलब यह दोनों LED ड्रैवर हमारा सही है और यहां पर हमारा MC PCV खराब है यह जो बड़ा सा LED पैनल है यही खराब हो चुका है तो यहां पर अगर हम यह LED पैनल को हटा कर नया LED पैनल हो जाता है और local market में नहीं मिलता है तो आप इस प्रकार का जुगाड कर सकते हो देखे इस प्रकार का जुगाड करने के लिए आपको 2 DOV चाहिए और यह एक 2 DOV 50 वाट का होना चाहिए और इस प्रकार के DOV को Alfa DOV बोला जाता है यह दोनों DOV को मिला के यहां पर लगाने से यह 100 वाट का बन जाएगा तो इनको केसे लगाना है और केसे connection करना है चलिए देख लेते हैं दोस्तों यह दोनों DOV को यहाँ पर लगाने के लिए सबसे पहले यह जो दोनों LED ड्राइवर है और यह जो हमारा बड़ा सा MCPCV LED प्लेट है इसको सबसे पहले हटाना पड़ेगा उसके बाद हम यह जो DOV है इसको लगा सकते हैं तो चलिए मैंने यहाँ पर यह दोनों ड्राइवर और यह MCPCV को हटा के यह दोनों DOV को सबसे पहले लगा लेता हूँ उसके बाद आपको connection करके दिखाऊंगा देखे दोस्तों यहाँ से मैंने MCPCV और दोनों LED ड्राइवर को हटा लिया हूँ और इसके जगा पर यह दोनों DOV को कुछ इस प्रकार से screw की दोरान लगा लिया हूँ तो यह दोनों DOV का connection करने के लिए सबसे पहले मैंने एक wire को ले रहा हूँ और यह wire को कुछ इस प्रकार से soldering कर रहा हूँ देखे हमारा दो DOV में 4 point है एक DOV में 2 point है तो यहाँ पर यह जो 4 point है यह 4 point को हमें 2 wire की दोरान कुछ इस तरह से soldering करके connection करना पड़ेगा जैसे कि आप लोग यहाँ पर वीडियो में देख रहे है तो इसी प्रकार से दोनों wire को soldering करने के बाद मैंने यहाँ पर एक बड़ासा wire ले रहा हूँ और इसको मैंने यहाँ पर जो black color का wire लगाया था उसके साथ मैं soldering कर लेता हूँ और इसके बाद एक बड़ासा red color का wire ले रहा हूँ तो इसको मैंने एक red color की wire के साथ में soldering कर लेता हूँ तो यहाँ पर यह जो दोनों wire दिखाई दे रहा है इनमें 220 volt AC supply देने से हमारा यह दोनों alpha डियो भी अच्छे से जलेगा तो चलिए यह दोनों wire को हमें light की जो दोनों wire है इनके साथ में connection कर लेना है तो मैंने यहाँ पर connection जल्दी से कर लेता हूँ तो देखे अभी हमारा यह दोनों wire का connection हो चुका है तो चलिए अब हम इसको check करके देख लेते हैं तो चेक करने के लिए मैंने series line का दोनों air को ले रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो हमारा series bulb जल रहा है, तो ये दोनों air को मैंने light की दोनो air के साथ में लगा देता हूँ, तो देखे हमारा light तो जल रहा है, लेकिन हमारा series bulb भी जल रहा है, तो येसा क्यूं हो रहा है मैं आप को बता देता हूं सबसे पहले मैंने यह सिरीज बोड को पास में ले आता हूं आपको अच्छे से दिखाई देगा अभी मैंने जलाता हूं यहां पर देखिए यह हमारा सिरीज बल्ब थोड़ा बहुत जल रहा है तो इसका कारण यह है कि हमारा जो लाइट है यह 108 का है और हम मैंने डायरेक्ट में लगाया हूं और यहां पर काफी ज्यादा रोसनी आ रहा है डायरेक्ट में सिरीज में इतना रोसनी नहीं आ रहा था क्योंकि वो जो LED का वाड़ था 108 और हमारा सिरीज बल्ब भी 108 का है तो इसलिए यह लोड अच्छे से नहीं ले पा रहा था देखि अगर आपको इस वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दना